Hello everyone, welcome back to my channel kids learning fun. आज हम डिस्कस करने वाले हैं UKG English Worksheet. सो जो भी बच्चे अभी LKG से पास आउट होकर के UKG क्लास में गए हैं, ये वर्कशीट उन बच्चों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। आप इस वर्कशीट को LKG क्लास के बच्चों के साथ भी शेयर कर सकते हैं एंड क्लास फर्स्ट के बच्चों के साथ भी शेयर कर सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर मैंने सारा ग्रामर जो पार्ट है वो यूज़ किया है। सो इंग्लिश ग्रामर के बिहाफ से ये जो वर्कशीट है ये बच्चों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। तो यहाँ पे हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है रिलेटेड वॉवल से। वॉवल होते हैं हमारे ए ई आई ओ यू। तो चलिए देख लेते हैं। यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन है fill in the blanks with A E I O U. तो यहाँ पे हमें कुछ वर्ड्स दिए गए हैं और इन वर्ड्स के अंदर हमें क्या फिल करना है, ए ई आई ओ यू, यानी कि जो भी हमारे वॉवल्स हैं वो हमें यहाँ पे फिल करने हैं। तो पहला हमारा जो वर्ड है वो है सी एंड टी। अब यहाँ पे जो है ब्लैंक दिया गया है, यानी कि इनमें से हमें एक वर्ड को लेना है और उसको यहाँ पे फिल करके वर्ड को कंप्लीट करना है। तो हमें देखना है कि C dash T, C A T, cat, cat यानी कि बिल्ली। D dash P, D I P, dip. S dash N, S U N, sun, sun यानी कि सूरज। P O T, pot, pot क्या होता है बच्चों? पॉट का मतलब होता है घड़ा। के डैश टी डैश। अब यहाँ पे हमारे टू वॉवल्स आएंगे इस वर्ड को कंप्लीट करने के लिए। सो, आपके बच्चों को जो वर्ड्स हैं छोटे छोटे थ्री लेटर वर्ड है, फोर लेटर वर्ड है, वो आने चाहिए, उसी की वजह से ये वर्ड जो है वो कंप्लीट कर पाएंगे। तो यहाँ दिया है K dash T dash, K I T E, kite. Kite का मतलब होता है पतंग। अब यहाँ पे हमें नेक्स्ट वर्ड दिया गया है P dash T, P U T put, B A T bat, N I B nib, C U T cut और सी ए के ई केक। तो यहाँ पे हमारे जो भी हमने वॉवल्स को यूज किया है उसकी वजह से हमारे जो वर्ड्स हैं वो कंप्लीट हो गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मैच दी राइमिंग वर्ड। यहाँ पे हमें कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, वो आपस में मिलते जुलते हैं, यानी कि वो राइमिंग वर्ड हैं, तो हमें उनको आपस में मैच करना है। सो, पहला हमारा राइमिंग वर्ड क्या बनेगा उसके लिए हमें यहाँ पे इसको पढ़ना होगा। तो चलिए देख लेते हैं। पहला वर्ड है हमारा यहाँ पे बी यू एन, यानी कि ब अ न बन, बन का बनेगा एस यू एन सन। तो हमें क्या करना है, बन को सन के पास ले जाकर के छोड़ देना है। सी यू पी कप, कप का बनेगा P U P pup, cup pup. देखो हमारा राइमिंग वर्ड बन गया है।
R A T rat, H A T hat, H O T hot, P O T pot. तो यहाँ पे जो भी हमारे फोर राइमिंग वर्ड्स थे उनको हमने आपस में मैच कर दिया है और ये हमारा क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है question number three, match the opposite words. Opposite words का मतलब होता है उल्टे शब्द यानी कि विपरीत शब्द। जैसे कि पहला वर्ड है हमारा I N इन, इन का मतलब होता है अंदर, और अंदर का अपोजिट वर्ड क्या होगा? बाहर। तो बाहर को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? O U T out. So इनका अपोजिट वर्ड बनेगा out. U P up, up माने ऊपर, और अप का अपोजिट वर्ड बनेगा D O W N down. Next word है जी ओ गो, गो माने जाना, गो का अपोजिट वर्ड बनेगा C O M E come. D A Y day, day का बनेगा N I G H T night. H A P P Y happy, happy माने खुश, इसका अपोजिट वर्ड बनेगा S A D sad. L O N G long, long यानी कि लंबा, और इसका अपोजिट वर्ड है S H O R T short, short यानी कि छोटा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है match the singular to plural, यानी कि सिंगुलर को हमें प्लूरल से मैच करना है। सिंगुलर का मतलब होता है सिंगल वर्ड और इसके सामने लिखे हैं प्लूरल, यानी कि बहुत सारी चीजों की बात हो रही है। तो यहाँ पे हमें सिंगुलर को क्या करना है, प्लूरल फॉर्म के साथ मैच करना है। तो पहला वर्ड है B O Y boy, boy माने लड़का। अब बॉय का प्लूरल फॉर्म बनेगा बॉयज, यानी कि लड़के, लड़का, लड़के। B A G bag, bag, bags. K I T E kite, kite का बनेगा kites. A P P L E apple, apple का बनेगा apples. C A T cat, cat का बनेगा कैट्स एंड गर्ल का बनेगा गर्ल्स, यानी कि लड़की, लड़कियां। तो यहाँ पे जो भी हमारे सिंगुलर टू प्लूरल थे उनको भी हमने आपस में मैच कर लिया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है circle the family A G egg. तो यहाँ पे जो भी हमारी ए जी वाली फैमिली है उसको हमें सर्कल करना है। तो यहाँ पे हमें कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, वो उन वर्ड्स में हमें ए जी वाली फैमिली को सर्कल करना है। बी यू एन बन ये नहीं है, एस ए जी सैग, तो ये हमारी ए जी वाली फैमिली है, इसको हमने सर्कल कर लिया है। S U N sun, D O G dog, इसमें ओ जी है और हमें क्या ढूंढना है, ए जी, तो ये भी नहीं है। H A T hat, T A G tag, तो ये हमारी ए जी वाली फैमिली बन गई। बी ए जी बैग, ये भी हमारी ए जी वाली फैमिली है। सी ए टी कैट, ये नहीं है। एन ए जी नेग, तो ये भी हमारी ए जी वाली फैमिली है। तो इस फैमिली के अंदर हमारे कौन कौन से थे, sag, nag, bag and tag. तो नेक्स्ट क्वेश्चन है fill in the blanks using this और दैट। यहाँ पे हमें कुछ पिक्चर्स बना के दी गई हैं, साथ ही साथ हमें यहाँ पे एक छोटे छोटे सेंटेंसेस हैं। तो पहले हमें उन सेंटेंसेस को रीड करना है। दिस का मतलब होता है वह, और दिस का हम यूज करते हैं पास की चीजों के लिए, यानी नियर की चीजों के लिए। और दैट का भी सिंगुलर फॉर्म के लिए ही यूज होता है, लेकिन दूर की चीजों के लिए यूज होता है। तो यहाँ पे दिया है dash is a flower, flower जो है वो दूर है, तो यहाँ पे हम बोलेंगे that is a flower. Dash is a bat, ये भी दूर बना है, तो अगेन हमें लिखना है दैट इज ए बैट। अब काइट जो है वो बिल्कुल पास में बनी है और पास की चीजों के लिए हमें यूज करना है दिस का। दिस इज ए काइट, तो स्पेलिंग हम लिखेंगे T H I S this. Apple भी नजदीक है तो बोलेंगे दिस इज एन एप्पल, तो यहाँ पे हम लिखेंगे T H I S this. तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है वो भी कंप्लीट हो गया है। सो, आज हम लोगों ने डिस्कस किया है UKG English worksheet. So hopefully ये वर्कशीट आपके बच्चों के लिए हेल्पफुल होने वाली है। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा and channel KIDS LEARNING FUN को सब्सक्राइब। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you.